रहीम। आज हमने Akbar the Great के बारे में पढ़ना है। मुगल डायनेस्टी हमने स्टार्ट की है, तो मुगल डायनेस्टी का मैं आपको थोड़ा सा ओवरव्यू दे देता हूँ कि कितने बादशाह गुजरे Mughal Empire में। तो Mughal Empire जो है हमारे पास ये 1526 से लेके 1857 तक रहा है। 1526 में ये आए थे और 1857 तक ये रहेंगे। टोटल 331 साल बनते हैं टोटल। ये भी हमसे क्यों पूछा गया कितने साल हुकूमत की है, तो ये आप वैसे भी निकाल सकते हैं। तो इस मुग़ल पीरियड को, Mughal Empire को हम दो हिस्सों में तकसीम करते हैं। एक को हम कहेंगे Greater Mughal और दूसरे को हम कहेंगे Later Mughal. हाँ जी, लिखिए ज़रा, Greater Mughals, दूसरे हमारे पास Later Mughals. जो Greater Mughals का पीरियड है ये 1526 से लेके 1707 तक है। अजीम मुग़ल, अजीम जो बादशाह गुजरे हैं वो हमारे पास 1526 से लेके 1707 तक है। छः बादशाह गुजरे हैं इसमें। उसके बाद जो है ना जी हमारे पास है Later Mughal. इसके अंदर जो है ना हमारे पास 1707 से लेके 1857 तक का जो एरिया है सारा इसमें, इसमें मोहम्मद शाह रंगीला भी आ जाएगा, इसमें जो आखिरी बादशाह बहादुर शाह ज़फ़र है वो भी आ जाएगा। जबकि इसमें हमारे पास बाबर आएगा, फिर अक-, फिर उसके बाद हमारे पास हुमायूं आएगा, फिर Akbar आएगा, फिर जहांगीर आएगा, उसके बाद फिर हमारे पास शाहजहां आएगा और उसके बाद हमारे पास औरंगज़ेब। तो जो Greater Mughal हैं छः, उन्हें हम इस तरह से याद रखते हैं, बी एच ए जे, भज सा, एस ए सा, भज सा। तो ये छः जो है ना हमारे पास Greater Mughal है। बी से हमारे पास बाबर तरतीब के साथ, एच से हमारे पास हुमायूं उसका बेटा, उसका बेटा फिर Akbar, Akbar का बेटा फिर जहांगीर, जहांगीर का बेटा फिर शाहजहां, शाहजहां का बेटा फिर औरंगज़ेब आलमगीर। तो इस तरह से जो है ना छः बादशाह गुजरे हैं Greater Mughals में। इन्हें हमने डिटेल में पढ़ना है, ये भी हमने डिस्कस करना है, क्योंकि इसके अंदर जो Mughal Empire था उसके दौरान जो है ना ये एक तो ज़वाल का शिकार हो चुका था, दूसरा अंग्रेज़ आ गए थे, अंग्रेज़ आ गए थे इस दौर में, तो अंग्रेज़ों ने कंट्रोल करना शुरू कर दिया था। तो आज हमने Akbar के बारे में पढ़ना है। ये तीसरा जो बादशाह Akbar the Great, इसके बारे में आज हमने पढ़ना है। तो यही हमारा आज टॉपिक है, ये मैं रेज करता हूँ, फिर हम शुरू करते हैं Akbar के बारे में।
अच्छा, पूरी दुनिया के अंदर अगर हम बात करें तो तीन बादशाह ऐसे गुजरे हैं जिनके साथ हम ग्रेट का लफ्ज़ लगाते हैं। Akbar के साथ मैंने द ग्रेट लिखा है, ये मैंने नहीं लिखा बल्कि दुनिया इन्हें ग्रेट कहती है। तो तीन बादशाह ऐसे गुजरे हैं जिन्हें दुनिया ग्रेट मानती है। नंबर वन हमारे पास कौन है जी? नंबर वन हमारे पास Alexander the Great है, Alexander the great number one. ये आया था 336 बीसी से लेके 323 बीसी तक था Alexander the Great, Sikandar आजम जिसे हम कहते हैं। दूसरे नंबर पे जो है हमारे पास Ashoka, Ashoka the great, Ashoka the great. तो ये 322 में ये आए थे, एक सौ पचासी डी ए डी तक ये रहे, एक सौ पचासी बीसी तक फिर ये रहे हैं। अशोका जो था बेसिकली मौर्यन एम्पायर में से था, मौर्यन एम्पायर में से था। मौर्य, मौर्यन एम्पायर जो था वो तीन सौ जो बाईस बीसी है वहाँ से शुरू हुआ, एक सौ पचासी वन एट फाइव जो बीसी है वहाँ तक ये चला हमारे पास अशोका, ये जो मौर्यन एम्पायर था, मौर्यन एम्पायर। तो उसी के एक बादशाह गुजरे हैं अशोका the Great. Hindustan में ये बड़े ज़बरदस्त किस्म के बादशाह गुजरे हैं। दो हो गए। तीसरे जो बादशाह हैं उनका नाम है जी हमारे पास यही Akbar the Great. तीसरे कौन है जी? Akbar the Great. तो तीन बादशाह ऐसे गुजरे हैं जिनके साथ दुनिया ग्रेट का लफ्ज़ यूज़ करती है। तो आज हमने Akbar the Great को पढ़ना है। ये मैं रेज करता हूँ, Akbar को हम शुरू करते हैं। अच्छा, Akbar के बारे में पहले आप ये देखते हैं कि ये पैदा कब हुआ, कहाँ से चला था। अच्छा, Akbar का जो बाप था ना उसका नाम था हमारे पास हुमायूं। हुमायूं का ये बेटा था, हुमायूं का ये बेटा था। ये जो है ना, यहाँ से हमने लास्ट जो लेक्चर था उसमें पढ़ा था कि शेर शाह सूरी ने जब सूरी डायनेस्टी कायम की थी तो हुमायूं को शिकस्त हो गई थी बैटल ऑफ कनौज में 1540 के अंदर। बैटल ऑफ कनौज के अंदर हुमायूं को जब शिकस्त हुई, शेर शाह सूरी ने शिकस्त दी और यहाँ से जो हुकूमत थी वो छीन ली मुग़लों से। किसने? सूरियों ने, शेर शाह सूरी ने छीन ली। तो जो हुमायूं था वो अपनी जान बचा के भागता है, वो जान बचा के भागता है और वो किस रास्ते से भागता है? वो जब गुजरेगा ना इधर से, उमरकोट से, उमरकोट से वो जा रहा होता है बेसिकली अपने भाई, ये अफगानिस्तान है, अफगानिस्तान में उसका भाई अस्करी मिर्ज़ा बैठा होता है या कामरान मिर्ज़ा और अस्करी मिर्ज़ा, उनके पास जा रहा होता है। तो यहाँ से गुजरेगा उमरकोट से। हमीदा बानो इनके साथ होती है, इनकी बेगम हमीदा बानो, और साथ में क्या होता है जी, बहराम खान होता है, बहराम खान।
बहराम खान के बारे में यह आता है कि जिस तरह हिंदुस्तान के अंदर गद्दारों के अंदर मीर जाफ़र और मीर सादिक का नाम आता है, वैसे हिंदुस्तान में अगर वफ़ादारों की बात करेंगे तो वफ़ादारों के अंदर बहराम खान का नाम सबसे पहले होगा। तो हुमायूं साहब भाग रहे थे सिंध से होते हुए, उमरकोट से होते हुए, जब वो जाएंगे अपने भाई के पास अफ़गानिस्तान, तो वो यहाँ पे उमरकोट में रुकेंगे। उमरकोट में क्या होगा जी, उनके यहाँ एक बच्चा पैदा होगा। कौन से साल में जी? 1542 के अंदर, हाँ जी 1542 के अंदर, जिसका नाम Akbar रखा जाएगा। इसका नाम क्या रखा जाएगा? Akbar रखा जाएगा। आगे जाके यही Akbar the Great बनेगा। अब सवाल ये पूछा जाता है यहाँ से कि Akbar की पैदाइश कहाँ पे हुई? उमरकोट में हुई, पाकिस्तानी जो सिंध है इस वक्त का, उसके अंदर क्या हुई, इसकी पैदाइश हुई, कौन से साल में हुई? 1542 के अंदर हुई। उसके बाद ये जाता है, उस स्टोरी सारी मैं सुना सक, सुना चुका हूँ कि भाई इसका क्या करता है, हुमायूं को कत्ल करने की कोशिश करता है Akbar, उससे छीन लिया जाता है। उसके बाद हुमायूं ईरान भाग जाता है, बहराम खान और ईरान, बहराम खान और हुमायूं ईरान भाग जाएंगे। फिर 1555 के अंदर, 1555 के अंदर जब हुमायूं वापस होगा, हुमायूं क्या करेगा, वापस आएगा, तो पहले अपने भाई को कत्ल करता है कामरान मिर्ज़ा को, और उसके बाद फिर क्या करेगा, हिंदुस्तान के ऊपर दोबारा हमला करेगा। कब? 1555 के अंदर। उस वक्त जो सूरी डायनेस्टी, जो सूरियों ने कब्ज़ा किया था, उनकी हुकूमत कमज़ोर हो चुकी होती है। तो इस तरह ये जो है ना हुमायूं दोबारा से 1555 में शाह ईरान की हेल्प से क्या करता है, अपना तख्त वापस लेता है। तो Akbar भी साथ आएगा, Akbar भी साथ आएगा। तो इस तरह Akbar क्या आया, वापस आया दिल्ली में, या आगरा कह लें आप। अच्छा, यहाँ पे जो है ना जी हम ये देखते हैं, अब जो है ना तख्त ताजपोशी इसकी कैसी होगी Akbar की, ये मैं रेज करता हूँ। Akbar की जो ताजपोशी हुई, अच्छा अभी ये वापस आए हैं 1555 में, ये अभी वापस आए हैं, तो अभी क्या हो रहा है, तो यहाँ पे जो बगावतें हैं, लोग जो बगावत करें उन्हें कुचला जा रहा है। तो Akbar साहब जो हैं पंजाब के जंगलों में मौजूद होते हैं, पंजाब के जंगलों में बहराम खान साथ होता है, बगावतों को कुचला जा रहा होता है। तो उसी दौरान ख़बर ये मिलती है कि जो है ना हुमायूं जो है ना वो फौत हो गया, हुमायूं फौत हो गया है। तो क्या होगा जी, ताजपोशी होगी Akbar की, कहाँ? पंजाब के जंगलों में ही। तो तख्त जो है किसे मिलेगा? Akbar को मिलेगा, हुमायूं से ताज पहनाया जाएगा। तो हुमायूं की जो, जो हुमायूं के मरने के बाद जो Akbar की ताजपोशी हुई, कहाँ हुई? वो पंजाब के जंगलों में हुई। किधर हुई? पंजाब के जंगलों में। जब वो क्या कर रहे थे, बगावतों को कुचलने में मसरूफ़ थे, तो उस दौरान पता चलता है कि जो हुमायूं है वो फौत हो गया है। तो साल कौन सा था? 1556 के अंदर इसे हुकूमत मिली और ये 1605 तक चलेगा। कब तक चलेगा? 1605 तक इसकी हुकूमत रहेगी Akbar की, 1556 से लेके 1605 तक हुकूमत मिल गई। उस वक्त इसकी एज कितने साल की होगी? तकरीबन 14 साल। हाँ जी, चौदह साल तकरीबन उसकी जो है ना जी एज थी। कुछ लोग तेरह साल भी कहते हैं, क्योंकि वो क्या कहते हैं, वो कहते हैं जी ये पंद्रह सौ तरतालीस में, फोर्टी थ्री में ये पैदा हुआ था। तो आपने ये दोनों ईयर जो है ना अपने माइंड में रखने हैं। चौदह साल की उम्र में इसे ताज मिला। अब <coughs> अब चौदह साल के बच्चे को क्या पता कि हुकूमत कैसे चलानी है। तो इसका जो गुलाम होता है, क्या नाम था जी, बहराम खान। बहराम खान के बारे में मैंने आपको बताया। बहराम खान मैंने आपको बताया वफादारी की अलामत समझा जाता है हिंदुस्तान में। तो बहराम खान क्या करता है, सारा कंट्रोल संभाल लेता है और वो सर्व करता है चौदह साल बादशाह Akbar को। तो बहराम खान क्या करता है, मामला सारे देखता है, संभालता है, और जो Akbar साहब होते हैं ये बराए नाम क्या होते हैं, हुकूमत में होते हैं। अब उसके बाद एक बड़ी जंग होगी, बड़ी जंग होगी जिसे हम पानीपत की दूसरी जंग कहेंगे। ये मैं रेज करता हूँ, उसके बाद हम आगे चलते हैं। तो पानीपत की जो दूसरी जंग होगी, हाँ जी लिखिए ज़रा, ये होगी जी पानीपत की दूसरी जंग होगी पंद्रह सौ छप्पन के अंदर। एक साइड पे जो है ना जी Akbar होगा, Akbar साथ में बहराम खान, असल में लड़ने वाला तो बहराम खान था, और दूसरी साइड पे कौन था जी, हिमू। हिमू हिमू ये बेसिकली हिंदू जो है ना जर्नैल था, गवर्नर था किसका, ये जो था ना जी दौलत खान लोधी कह लें आप, ये जो लो, ये लोधी कह रहा हूँ, सूरी, सूरी डायनेस्टी जो थी आखिरी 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 जो बादशाह, तो सूरी डायनेस्टी का पहला बादशाह शेरशाह सूरी, और आखिरी जो हुक्मरान होता है, आखिरी जो बादशाह होता है वो आदिल शाह सूरी होता है, आदिल शाह सूरी। तो आदिल शाह सूरी जो है ना वो मुकाबला नहीं कर सकता मुगलों का, तो वो भाग जाता है। उसका ये गवर्नर होता है हिमू, हिमू जो बेसिकली गवर्नर होता है सूरी डायनेस्टी का, जो आखिरी हुक्मरान था आदिल शाह सूरी, उसका गवर्नर था आदिल शाह सूरी। आप भाग गया, उसने इख्तियारात दे दिए, सारी की सारी आर्मी दे दी किसे, हिमू को। तो हिमू जंग करेगा। पानीपत की दूसरी जंग में कौन था, एक साइड पे हिमू था और दूसरी साइड पे Akbar या बहराम खान कह लें। तो हिमू ये जंग हार जाता है और इसी जंग में ये मारा जाएगा हिमू, और बहराम खान या Akbar क्या जाए करेगा, ये जंग जीत जाएगा। तो पानीपत के मैदान में होती है ये, ये दिल्ली से थोड़ा सा पहले है। तो इसमें ये देखेंगे पानीपत की पहली जंग जो हुई थी वो मैंने आपको बताया, तो वो पंद्रह सौ छब्बीस के अंदर हुई थी इब्राहिम लोधी के अंदर, और इसका जो दादा था Akbar का भाई ज़हीरुद्दीन बाबर, उसके दरमियान में हुई थी। ज़हीरुद्दीन बाबर और जो है ना इब्राहिम खान लोधी के दरमियान में हुई थी पानीपत की पहली जंग पंद्रह सौ छब्बीस के अंदर। दूसरी जंग पंद्रह सौ छप्पन के अंदर हुई Akbar के दरमियान में और हिमू के दरमियान में। हिमू हिंदू राजा था ये, इसके दरमियान में और Akbar के दरमियान में जंग होगी पानीपत के मैदान में। तो पानीपत की दूसरी जंग क्लियर हो गई, Akbar ये जंग जीत जाता है, Akbar ये जंग जीत जाता है। बेसिकली तो बहराम खान जीतता है, Akbar तो बराए नाम था। उसके बाद हम आगे चलते हैं, नेक्स्ट जो इवेंट होगा वो ज़रा जो है ना हम करते हैं। अच्छा, अभी नेक्स्ट जो इवेंट है वो इस तरह से है।
इसमें जो है देखिए घर में भी सियासत चल रही होती है, घर में भी सियासत हो रही होती है। इसकी जो Akbar जो था, इसकी एक सौतीली माँ थी महामंगा। महामंगा जो थी इसकी सौतीली माँ थी, उसका बेटा था आदम खान। वो चाहती थी कि Akbar को हटा के आदम खान को क्या बनाया जाए, बादशाह बनाया जाए हिंदुस्तान का। लेकिन उसके दरमियान में रुकावट कौन था सबसे बड़ी? बैराम खान था। तो वो बैराम खान के खिलाफ Akbar को भड़काती हैं कि ये तख्त पे कब्जा कर लेगा, सारा इसने कंट्रोल संभाला हुआ है। इस तरह Akbar को बार बार जब भड़काया जाएगा, आखिरकार पंद्रह सौ इकसठ के अंदर, पंद्रह सौ इकसठ के अंदर Akbar क्या करेगा, तंग आके, तंग आके जो है ना वो क्या करेगा, वो जो है ना बैराम खान के कत्ल के आर्डर जारी कर देगा, उसे हज पे भेज दिया जाएगा। तो इसे जो है ना बैराम खान को कत्ल करवा दिया गया। कौन से साल में? पंद्रह सौ इकसठ के अंदर। ये साल याद रखेंगे, बैराम खान को कत्ल करवा दिया गया पंद्रह सौ इकसठ के अंदर। बाद में फिर जो है ना जी पता चलता है Akbar को जो है मैंने मुझसे गलती हो गई है। कुछ लोग कहते हैं कि उसने नहीं कत्ल करवाया था, किसी और ने उन्हें कत्ल कर दिया था। तो इस तरह से ये स्टोरी है। बार क्या पंद्रह सौ इकसठ के अंदर बैराम खान को असैसिनेट कर दिया जाता है और उसके बाद Akbar अकेला हो जाता है। Akbar को उसकी जो ज़रूरत है वो भी शिद्दत से महसूस होती है। खैर एक एक डेढ़ साल कहते हैं कि Akbar को दुख भी बड़ा रहता है इसका। उसके बाद फिर जो नेक्स्ट इवेंट होगा वो Akbar की शादी होगी जी। Akbar की शादी होगी पंद्रह सौ बासठ के अंदर। पंद्रह सौ बासठ के अंदर जोधाबाई, हाँ जी जोधाबाई जिसका दूसरा नाम मुसलमान नाम था मरियम जमाई, मरियम जमाई इसका नाम रखा गया था। तो ये जो है ना जिसके साथ शादी होगी राजा बिहारी मल था, राजपूत था ये। Akbar की जो अच्छी बात थी वो ये कहा जाता है कि इसने जो है ना जो ख़तरात थे, जो दुश्मन थे, कम किए थे। राजपूतों ने हमेशा Mughal Empire को के साथ जंगें की हैं और उन्हें नुकसान पहुंचाया है। तो Akbar ने क्या किया, Akbar उनके साथ रिश्तेदारियां करता था राजपूतों के साथ, उनके साथ रिश्तेदारियां करके उन्हें अपने साथ मिला लिया करता था। तो इस तरह जो है ना जंग के बगैर वो क्या करता था, राजपूतों को अपने साथ मिलाता गया। इसी तरह जो जोधाबाई थी या मरियम जमाई थी, ये जो था ना जी राजा बिहारी मल उसकी बेटी थी। तो इस तरह इसने उनके साथ शादी करके रिश्तेदारी कर ली राजपूतों के साथ। जब राजपूत या राणे इसके रिश्तेदार हो गए तो फिर वो इसके खिलाफ क्यों लड़ते, तो फिर वो इसके साथ मिल के लड़ते थे मुखालफों के खिलाफ। तो जोधाबाई के साथ शादी कर ली, जोधा Akbar मूवी देखी होगी आपने। तो इस तरह से जो है Akbar की शादी हो गई। उसके बाद जो इवेंट होगा वो होगा जी फतेहपुर सिकरी का। फतेहपुर सिकरी का मैं रेज करता हूँ। उसके बाद का जो इवेंट है ना जी वो ये है कि Akbar का जो था ना औलाद नहीं हो रही होती, जोधाबाई से औलाद नहीं हो रही। फिर क्या होगा जी, Akbar जाएगा जी अपने पीर के पास। जी पीर का क्या नाम है जी, पीर सलीम चिश्ती, लिखें जरा, पीर सलीम चिश्ती, जो कहाँ का रहने वाला था? फतेहपुर सिकरी का। फतेहपुर सिकरी, हाँ जी, फतेहपुर सिकरी जो था ये उत्तर प्रदेश के अंदर है। किधर है? उत्तर प्रदेश के अंदर एक इलाका है। तो Akbar का पीर का क्या नाम था? पीर सलीम चिश्ती। पीर सलीम चिश्ती उसका पीर होता है जो कि रहता है किधर? फतेहपुर सिकरी में। तो Akbar जाता है अपने पीर साहब के पास, उन्हें जाके बताता है जी मेरी औलाद नहीं हो रही। तो पीर साहब जो है ना क्या करते हैं? आशीर्वाद देते हैं उन्हें, जो है ना क्या करते हैं? दुआ देते हैं। तो फिर क्या होता है जी, Akbar के यहाँ एक बेटा पैदा हुआ। कौन से साल में? पंद्रह सौ उनहत्तर के अंदर, पंद्रह सौ उनहत्तर नाइन सिक्स के अंदर क्या होगा, जिसके यहाँ एक बेटा पैदा होगा Akbar के यहाँ, जिसका नाम ये अपने पीर के नाम पे रखेगा। पीर का नाम सलीम चिश्ती था, तो, तो अपने ये बेटे का क्या नाम रखेगा? शहजादा सलीम। शहजादा सलीम इसका नाम रखा जाएगा। अपने बेटे का नाम क्या रखेगा? शहजादा सलीम। इसका जो है ना शेखू बाबा भी यही मशहूर हुआ था, शहजादा सलीम, शेखू बाबा। तारीख में फिर आगे जाके ये जहांगीर बनेगा। क्या बनेगा? जहांगीर बनेगा जी। ये जहांगीर का टाइटल यूज करेगा। तो तारीख में इसे जो है ना हिस्ट्री के अंदर जहांगीर के नाम से याद रखा गया। अक्सर पूछ लिया जाता है कि जहांगीर का असल नाम क्या था, तो जहांगीर का असल नाम क्या था? शहजादा सलीम था। क्यों? उसने अपने पीर के नाम पे इसका नाम रखा था, शहजादा सलीम। जहांगीर बनेगा आगे जाके। अच्छा, पंद्रह सौ उनहत्तर में ये पैदा हुआ। अच्छा, अब पंद्रह सौ सत्तर में ये पैदा हुआ। अब जो है ना क्या किया Akbar साहब ने अपने पीर को इज्जत बख्शने के लिए, इज्जत देने के लिए फतेहपुर सिकरी को क्या बनाया? अपना कैपिटल बनाया। यह पूछा गया पेपर में कि फतेहपुर सिकरी को Akbar ने कितने साल तक अपना कैपिटल बनाई रखा, तो फतेहपुर सिकरी को Akbar ने बनाया था चौदह सालों के लिए अपना कैपिटल। हाँ जी, हाँ जी, सौ, पंद्रह सौ इकहत्तर से लेके पंद्रह सौ चौरासी तक कर लें, चौरासी कहते हैं कुछ लोग, पचासी, चौरासी तक कर लें जी। तो चौदह साल तक फतेहपुर सिकरी को इसने अपना कैपिटल बनाई रखा Akbar ने। Akbar ने कैपिटल फतेहपुर सीकरी को कब से कब तक बनाया? पंद्रह सौ इकहत्तर से लेके पंद्रह सौ चौरासी तक। ये जो है ना फतेहपुर सीकरी कैपिटल रहा। उसके बाद फिर वो पूछता है कमीशन के एग्जाम में कि लाहौर को भी कैपिटल बनाया था, वो कौन से मुगल बादशाह ने बनाया और कब से कब तक, कित कौन से सालों में बनाया। तो Akbar ने फतेहपुर सीकरी के बाद लाहौर को अपना कैपिटल बनाया था, वो भी चौदह सालों के लिए, फोर्टीन ईयर्स के लिए फतेहपुर सीकरी कैपिटल रहा उसका, फोर्टीन ईयर के लिए लाहौर रहा। तो एटी फोर से लेके, एटी फोर से लेके लाहौर, लाहौर कब से कब तक रहा? हाँ जी, एटी फोर से लेके नाइन्टी एट तक, नाइन्टी एट तक का जो टेन्योर था ये लाहौर इसका कैपिटल रहा है। लाहौर भी कैपिटल रहा Akbar का और फतेहपुर सीकरी भी रहा। उसके बाद मैं ये रेज करता हूँ, नेक्स्ट जो इवेंट होगा वो बैटल ऑफ हल्दी घाट होगी। Akbar की जो जंग होगी बैटल ऑफ हल्दी घाट होगी, मैं ये रेज करता हूँ। बैटल ऑफ हल्दी घाट लिखें जरा।
बैटल ऑफ हल्दी घाट जो होगी ये हुई थी 1576 में, 1576 की ये बात है। एक साइड पे राणा प्रताप होता है, राणा प्रताप होता है, दूसरी साइड पे कौन होता है जी? Akbar होता है। दूसरी साइड पे कौन होगा? Akbar होगा। Akbar और राणा प्रताप के दरमियान में ये जंग होगी। राजस्थान का कुछ एरिया था राणा प्रताप साहब के पास, तो क्या किया बैटल ऑफ हल्दी घाट के अंदर क्या हुआ, Akbar ने राणा प्रताप को शिकस्त दी, राणा प्रताप मारा गया। और फिर क्या हुआ जी, ये वाला जो एरिया था इस पे भी सारा Akbar का कब्जा हो गया। तो बैटल ऑफ हल्दी घाट का ईयर भी याद रखेंगे, किसके खिलाफ हुई थी वो भी याद रखेंगे। उसके बाद का जो इवेंट है वो दीन इलाही को हम डिस्कस कर लेते हैं थोड़ा सा। दीन इलाही को, दीन इलाही, Akbar का दीन इलाही, Akbar का दीन इलाही जो था ये पेश किया गया था 1582 के अंदर, 1582, 1582 के अंदर ये दीन इलाही पेश किया गया था। ये क्या था? तो Akbar जो था एक सेकुलर किस्म का इंसान था। ये जो है ना इसके दरबार में हिंदू की ज़्यादा अमलदारी थी, जो इसके हम नौ रतन पढ़ेंगे उसमें ज़्यादातर हिंदू थे। नौ रतन जो थे इसके वो ज़्यादातर जो थे हिंदू थे, हिंदुओं के अमल दखल ज़्यादा था, सेकुलर किस्म का आदमी था। तो इसने क्या किया, एक दीन पेश किया। ये अपने आप को मुजद्दिद कहलवाता था, ये अपने आप को उस दौर का मुजद्दिद कहलवाता था Akbar. अच्छा, मुजद्दिद क्या होता है जी? फर्स्ट मुजद्दिद जो है वो कहा जाता है उमर बिन अब्दुल अजीज़ को। फर्स्ट मुजद्दिद उमर बिन अब्दुल अजीज़ को कहा जाता है कि ये कंसेप्ट मौजूद है कि हर एक हज़ार साल के बाद एक मुजद्दिद पैदा होता है जो क्या करता है, दीन को उसके सही रास्ते के ऊपर डालता है। अगर दीन के अंदर कुछ खराबियाँ पैदा हो गई हैं तो उसे साइड पे करके जो सही उसकी रूह है दीन की या मज़हब की, वो क्या करता है, उसे दोबारा से बहाल करने की कोशिश करता है या करता है। तो दीन, तो पहला मुजद्दिद जो था वो उमर बिन अब्दुल अजीज़ के बारे में कहा जाता है कि बनु उमैया के अंदर जो दीन में ख़राबियाँ हुई थी वो आके ख़त्म की थी किसने? उमर बिन अब्दुल अजीज़ ने, वो भी बनु उमैया में से था। उसके बाद दूसरा ये अपने आप को मुजद्दिद कहता, तकरीबन एक हज़ार साल गुजरने वाले थे, तो इसने क्या कहा कि मैं रिफार्मर हूँ, मैं क्या हूँ, सेकंड रिफार्मर हूँ, सेकंड मुजद्दिद हूँ, लेकिन तारीख ने इसे मुजद्दिद नहीं कहा। तो इसने क्या किया, दीन के अंदर जो है ना, इसने कहा जी मैं क्या कर रहा हूँ, इम्प्रूवमेंट लेके आ रहा हूँ, जो उसकी सही रूह है उसके वापस ले लाने की कोशिश कर रहा हूँ। तो इसने जो मज़हब थे उस वक्त बड़ा मज़हब हिंदू था और मुसलमान था, इसके अलावा जो है ना थोड़ा बहुत सिखिज़म भी मौजूद थी और बाकी लोग भी मौजूद थे। तो इस तरह जो है ना इसने क्या किया, इन सारे मज़ाहिब का जो क्रक्स था, जो अच्छी अच्छी बातें थी, पॉजिटिव चीज़ें थी, उन्हें इकट्ठा किया और उसके बाद एक दीन पेश कर दिया। इसने फिर उस दीन को नाम दिया किसका? दीन इलाही, अल्लाह का दीन, अल्लाह का दीन। तो दीन इलाही के नाम से इसने साल पूछा जाए कौन से साल में हुआ, पंद्रह सौ बयासी में हुआ। अच्छा, इसमें दो नज़रियात थे, वहदतुल वजूद और वहदतुल शुहूद। वहदतुल वजूद और वहदतुल शहूद, ये दो कंसेप्ट इसके दौर में अरूज पे चढ़े थे। वहदतुल वजूद ये था कि हम सारे जो है ना क्या है, अल्लाह ताला के वजूद का हिस्सा हैं और मरने के बाद हमने जाके फिर दोबारा से अल्लाह ताला के जिस्म के साथ मिल जाना है। वहदतुल वजूद ये कंसेप्ट था, इब्न अराबी ने दिया था उसका। एक Akbar इसी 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 जो ये था साला क्या कहते हैं, Akbar इसी स्कूल ऑफ थाट को पैरवी क्या करता था, इसी को मानता था। दूसरा था वहदतुल शहूद, ये जो था इसमें मुजद्दिद अल्फ़ सानी के बारे में हम डिस्कस करते हैं। तो ये मतलब बेसिकली उसने कहा था कि नहीं, हम अल्लाह ताला के वजूद का हिस्सा नहीं है, बल्कि हम लोग क्या करते हैं, अल्लाह ताला के वजूद की क्या करते हैं, निशानदाही करते हैं, हम उसकी शहादत पेश करते हैं। तो वहदतुल वजूद और वहदतुल शहूद एक दूसरे के मुखालिफ थे। तो Akbar या दीन इलाही वाले जो लोग थे ये वहदतुल वजूद के कायल थे, इसलिए दीन इलाही पेश कर दिया। और सबसे ज़्यादा डट के मुखालफत किसने की? वो मुजद्दिद अल्फ़ सानी, शेख अहमद सिरहंदी। शेख अहमद सिरहंदी नामी शख्स होते हैं जी, वो वो जो है ना तारीख उन्हें दूसरा मुजद्दिद कहती है। तारीख ने Akbar को नहीं कहा, Akbar अपने आप को कहलवाता था, लेकिन तारीख ने जो था किसे कहा है, शेख अहमद सरहंदी को सेकंड मुजद्दिद कहा है, मुजद्दिद अल्फ़ सानी। तो शेख अहमद सरहंदी ने इसकी डट के मुखालफत की, दीन इलाही की भी और वहदतुल वजूद का जो कंसेप्ट था उसकी भी। उसे फिर बेचारे को जेल में भी जाना पड़ा, वो बहुत ज़्यादा अरसा जो है ना जेल में गुजारता है, तो उसके ऊपर फिर जुल्म भी किया जाता है। तो इस तरह से जो था दीन इलाही पेश हुआ। उसके बाद जो है, उसके बाद हम आगे चलते हैं, मैं रेज करता हूँ। उसके बाद जो मेन इवेंट होगा Akbar के दौर में वो ये होगा कि Akbar का जो बेटा होता है शहजादा सलीम, शेखू बाबा, वो इंतहाई अयाश आदमी था। तो उसने क्या किया, उसे जो है ना अपनी एक कनीज़ के साथ दरबार में एक नाचने वाली के साथ क्या हो जाता है, इश्क हो जाता है, जिसका क्या नाम होता है, अनारकली। अनारकली, अनारकली के साथ उसे इश्क हो गया। तो वो जो है ना क्या होता है, उसका बाप Akbar कहता है भाई शर्म कर, क्या कर रहा है भाई, हमारे दरबार में एक नाचने वाली है, तू जो है ना इसके साथ इश्क में मुब्तला हो गया। वो इसे रोकने की कोशिश करता है लेकिन ये नहीं रुकता। तो फिर Akbar क्या करता है, अपना जो वज़ीर आज़म होता है, Akbar का जो वज़ीर आज़म था उसका नाम था अबुल फजल। अबुल फजल को ऑर्डर कर देता है कि अनारकली को कत्ल करवा दें। तो अनारकली को पंद्रह सौ निन्यानवे, पंद्रह सौ निन्यानवे के अंदर कत्ल करवा दिया जाता है। अनारकली को मरवा दिया गया कब? Fifty one five double nine, one five double nine के अंदर अनारकली को मर, मरवा दिया गया। अनारकली किधर दफन है, ये सवाल पूछा गया कमीशन के एग्जाम में। तो आज का मौजूदा जो pakistan है, जो सिविल सेक्रेटरीट है, पंजाब का जो सिविल सेक्रेटरीट है, वहाँ पे दफन है, इसके बारे में सवाल पूछा गया है। तो ये सिविल सेक्रेटरीट पंजाब के अंदर दफन है जो इस वक्त pakistan लाहौर में है। तो अनारकली का किस्सा तमाम हुआ। अब देखें, अब जब शेखू बाबा की महबूबा को कत्ल करवा दिया जाएगा तो फिर वो क्या करेगा? तो वो अपने बाप के खिलाफ बगावत कर देगा। Akbar के खिलाफ 1599 के अंदर ही वो क्या करता है, बगावत करवा देता है। लेकिन Akbar एक मजबूत हुक्मरान था। Akbar जो है ना बगावत को क्या करता है, कुचल देता है। तो उसकी बगावत नाकाम हो जाती है। किसकी? जहांगीर की या शहजादा सलीम की या शेखू बाबा को कह लें हम, एक ही नाम है ये। अच्छा, अब ये क्या करता है, बाप से बदला नहीं ले सका, बगावत करवाई, नाकाम हुई। तो फिर ये जो अबुल फजल था, जो वजीर था, जिस जो मरवाता है बेसिकली अनारकली को, तो ये उसे कत्ल करवा देता है। कौन से साल में? अबुल फजल को कब कत्ल कर रहा है? अबुल फजल को कत्ल करवाता है 1602 के अंदर। 1602 के अंदर ये प्लानिंग करके अबुल फजल को कत्ल करवा देगा। उसके बाद फिर जो है ना ये उसका जो बाप था Akbar, वो खुद बूढ़ा हो चुका होता है, बुजुर्ग हो चुका होता है, तो वो खैर माफ़ कर देता है, इसे माफ़ कर देता है, इसे कुछ नहीं कहता। तो उसके बाद जो है ना 1605 के अंदर, 1605 के अंदर Akbar जो है इसकी डेथ हो जाएगी, डेथ ऑफ Akbar. Akbar कौन से साल में मरा? 1605 में मरा। फतेहपुर सिकरी के अंदर ये जो है ना उत्तर प्रदेश में वहीं पे ये मरा था। तो इस तरह जो है ना Akbar की डेथ हो गई 1605 के अंदर। बीमार था आखिरी दिनों में, औलाद का दुख भी था कि औलाद क्या थी, बागी हो चुकी थी। तो इस तरह से 1605 के अंदर Akbar चला गया। उसके अलावा Akbar के कारनामों के हवाले से अगर देखा जाए तो आगरा फोर्ट, आगरा फोर्ट जो बनवाया था Akbar ने बनवाया था। उसके अलावा जो लाहौर फोर्ट है, लाहौर फोर्ट, लाहौर किला लाहौर, ये भी Akbar ने बनवाया था। तो ये चंद एक सवाल हैं जिनके बारे में जो है ना जी अक्सर पूछ लिया जाता है। तो ये Akbar का टेन्योर था, इसे जो है ना जी आप जो है ना ऐड करें, ये लेक्चर रह गया था तो मैंने कहा चलें आपको ये जो है ना मैं दे दूँ। तो ये आज के लिए इतना ही, अपना ख्याल रखें, अल्लाह हाफिज़।